Hello everyone, welcome to trending economics. तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Crypto Currency, यानी आज हम Crypto Currency के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, Crypto Currency से मतलब एक विशिष्ट प्रकार की डिजिटल मुद्रा से है, मतलब वो ऑनलाइन फॉर्म में रहती है। ये विकेंद्रित यानी डिसेंट्रलाइज्ड है। इसका मतलब यह है कि यह एक ऐसी मुद्रा है जिसे किसी भी देश की सरकार लागू नहीं करती है, ठीक है। इस मुद्रा पर किसी देश या राज्य या किसी भी अथॉरिटी यानी कि संस्था का नियंत्रण नहीं होता है इसके ऊपर, ठीक है। अर्थात यह एक स्वतंत्र मुद्रा है जो डिजिटल रूप में होती है। इसके लिए क्रिप्टोग्राफी का प्रयोग किया जाता है। ये बात आप समझ गए। उसके बाद देखिए, Crypto Currency द्वारा आप किसी भी तरह की वस्तुओं और सेवाओं को खरीद सकते हैं, मतलब वस्तु और सेवाएं खरीदी या बेची जा सकती हैं, ठीक है, क्योंकि ये मुद्रा होती है, मनी होती है। अब इसके बाद लास्ट पॉइंट पढ़ते हैं। ये कई प्रकार की होती है, जैसे आपने बहुत फेमस सुना होगा bitcoin, जो कि पहली Crypto Currency है, है ना, 2009 के आसपास आई थी। एथेरियम का नाम आपने सुना होगा। इसी तरह रेड कॉइन और डॉग ऑग के नाम से भी बहुत सारी, बहुत तरह की Crypto Currency अब तो आ गई हैं, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे ईजी भाषा में।